जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। आज की वीडियो में हम लोग देखेंगे कि Board Pariksha Mein vyakhya kaise karen. कुछ लोग होते हैं जो कि पेपर में कुछ भी लिखकर चले आते हैं, तो अगर आप कुछ भी लिखकर आएंगे तो आपको कुछ भी नंबर नहीं मिलेगा। अगर आपको पूरा नंबर पाना है तो व्याख्या आपको सही ढंग से करनी होगी, प्लस में गद्यांश और पद्यांश को आपको सही ढंग से हल करना होगा। कैसे आपको पेपर में व्याख्या करनी है, कैसे संदर्भ लिखना है, कैसे गद्यांश को आपको हल करना है, सारी चीज़ें हम एक ही वीडियो में देखेंगे। यानी इस वीडियो को देखने के बाद लगभग आपके दस नंबर पक्के हो रहे हैं। पहला क्वेश्चन हम देखते हैं यहाँ पर, जैसे मान लीजिए तीसरे क्वेश्चन में आपसे class 12 में पूछेगा और क्लास टेंथ में भी लगभग तीसरे में ही आता है। तो मान लीजिए तीसरा क्वेश्चन आपको दिया है गद्यांश का और बोल रहा है कि किसी एक गद्यांश को आपको हल करना है, ये ऐसे ही बोलेगा। तो देखेंगे आप कि गद्यांश में आपको दो क्वेश्चन मिलेंगे। जैसे ये प्रश्नोत्तरांक नंबर तीन है, इसमें पहला गद्यांश मिल रहा है भाषा एवं संस्कृति, भाषा स्वयं संस्कृति का अटूट अंग है, ऐसा है, और लास्ट में आवश्यकता है। यानी कि यहाँ से लेकर के यहाँ तक आपको पहला गद्यांश मिल रहा है और इधर आप देखेंगे इस साइड में तो आपको दूसरा गद्यांश मिल रहा है अथवा में करके कि जो कुछ भी हम इस संसार में देखते हैं वह क्या है, ऊर्जा का स्वरूप है और यह गैर आध्यात्मिक बात नहीं है। यानी यहाँ से लेकर के यहाँ तक आपको दूसरा गद्यांश मिल रहा है। अब इसको लिखने का सही तरीका क्या है, क्योंकि दो गद्यांश हैं, दोनों में से एक कोई हल करना है। ऐसे ही आपको दो पद्यांश मिलेगा, पहले ये मिलेगा और उसके बाद आप देखेंगे तो अगले पेज पर आप देखेंगे तो अथवा करके दूसरा आपको पद्यांश मिलेगा। तो हल करने का सही तरीका ये है, जैसे मान लीजिए आप गद्यांश हल कर रहे हैं तो तीसरे नंबर पर गद्यांश है, तो सबसे पहले आप डालेंगे प्रश्नोत्तरांक नंबर तीन। क्या डालेंगे? प्रश्नोत्तरांक नंबर तीन। तो क्वेश्चन आपका जो एग्जामिनर है उसको ये पता चल जाएगा कि भैया आप ये वाला क्वेश्चन हल कर रहे हैं। अब इसमें दो क्वेश्चन हैं, दो गद्यांश दिए गए हैं, पहला ये वाला है और दूसरा ये वाला है। तो आप कौन सा गद्यांश हल कर रहे हैं? कई लोग यहाँ पर ब्रैकेट में का खा लिख देते हैं, ये लिखेंगे गलत माना जाएगा क्योंकि इसमें का खा क्वेश्चन पूछा गया है। तो अब वो सोचेगा एग्जामिनर कि आप इसमें आंसर दे रहे हैं पहले का दूसरे का, और ये भी नहीं समझ पाएगा कि तीसरे का का आप ये लिख रहे हैं कि तीसरे का का आप ये वाला आंसर लिख रहे हैं, क्योंकि दोनों ही तीसरे का का है। तो आप क्या करेंगे, प्रश्नोत्तरांक नंबर तीन डालेंगे, पहला नंबर है। उसके बाद आप हेडिंग डालेंगे संकेत। प्रश्नोत्तरांक नंबर तीन के बाद आप हेडिंग डालेंगे संकेत। संकेत में आप जो भी गद्यांश हल कर रहे हैं या जो भी पद्यांश हल कर रहे हैं उसका आप पहले का दो अक्षर लिखेंगे। जैसे कि भाषा स्वयं डॉट डॉट डॉट, भाषा स्वयं डॉट डॉट डॉट, और अंत के दो शब्द आवश्यकता है, भाषा स्वयं डॉट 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 आवश्यकता है। इसी तरह अगर आप इसको हल कर रहे हैं दूसरे को, तो आप लिखेंगे जो कुछ भी डॉट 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 आध्यात्मिक बात नहीं है। अगर आप पद्यांश हल कर रहे हैं तो आप लिखेंगे संकेत में मैं नीर भरी डॉट डॉट डॉट, उसके बाद अंत के आप दो शब्द लिखेंगे बयार पली, ये आप दो शब्द लिख देंगे। ठीक है, तो ऐसे आपको संकेत लिखना है। जैसे कि हमने संकेत में लिखा है पहला वाला, तो हमने लिख दिया भाषा स्वयं डॉट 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 आवश्यकता है।
अब एग्जामिनर को पता चल गया कि हम पद गद्यांश तीन में पहला वाला गद्यांश हल कर रहे हैं। अब इसमें अगर मान लीजिए पहला क्वेश्चन इस तरह से आपसे पूछा गया है कि उपयुक्त गद्यांश के पाठ और लेखक का नाम लिखिए, तो आप क्या लिखेंगे, ऐसा लिख देंगे कि उपर्युक्त गद्यांश के, यहाँ से देखेंगे, उपर्युक्त गद्यांश के पाठ का नाम भाषा की आधुनिकता है तथा इसके लेखक प्रोजी सुंदर रेड्डी हैं। आपसे क्वेश्चन में जो भी बोला जाए वही का आंसर देना है। आप अगर आपसे पूछ रहा है पाठ का नाम, लेखक का नाम लिखिए, तो आप संदर्भ आप मत लिखने मत लिखिएगा, संदर्भ में भी आपको उतने नंबर मिलेंगे और दो लाइन में भी उतने ही मिलेंगे। टाइम बचाने की कोशिश कीजिएगा, हिंदी का पेपर बहुत बड़ा होता है, तो जो क्वेश्चन में पूछा जाए आपको वही लिखना है। अब देखेंगे आपने पहला क्वेश्चन हल कर दिया, दूसरे में बोल रहा है रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए। क्या बोल रहा है, रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए। अब आपको कोई भी संकेत नहीं डालना है, आपको केवल करना क्या करना है, प्रश्नोत्तरांक नंबर दो खा डालना है। दो का खा इसलिए डालना है क्योंकि क्वेश्चन नंबर सॉरी यहाँ पर तीन रहेगा, तीन का खा इसलिए डालना है क्योंकि प्रश्नोत्तरांक नंबर तीन का खा क्वेश्चन आप सॉल्व कर रहे हैं। और संकेत से जो अभी आपने संकेत डाला है भाषा स्वयं, संकेत से पता चल गया है एग्जामिनर को कि आप ये वाला क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं। तो आप क्या करेंगे, बोल रहा है क्वेश्चन में क्या बोल रहा है ये आप ध्यान से पढ़िएगा। ये बोल रहा है भाषा स्वयं संस्कृति का एक अटूट अंग है। आपको केवल इतने की व्याख्या करनी है, कितने की, इतने की व्याख्या करनी है। कई लोग क्या करते हैं, पूरे की व्याख्या करने लग जाते हैं। पूरे की नहीं करनी है आपको, आपको केवल इसी एक लाइन की करनी है जिसके नीचे रेखा अंकित की गई है या लाइन जिसके नीचे खींची गई है, भाषा स्वयं संस्कृति का एक अटूट अंग है। अब आप ये देखना है कि आप इससे समझ क्या पाते हैं। अब इसको समझने के लिए आप दो काम कर सकते हैं, या तो आपने इस पाठ को पढ़ा है अपने स्कूल में तो आप उससे इससे कनेक्ट कर पाएंगे, या तो आप क्या कीजिए कि आप इसको पढ़िए, पूरा पढ़िए एक बार, ठीक है। अगर आप पूरा इसको गद्यांश को पढ़ेंगे तो भी आप समझ जाएंगे कि क्या चीज़ है ये, क्या हमसे पूछा जा रहा है। जैसे हमने लेसन को पढ़ा है तो हम सबसे पहले लिखेंगे, पहली लाइन फिक्स लाइन होती है, प्रस्तुत पंक्तियों में लेखक हमसे कहना चाहता है कि, यहाँ तक की लाइनें फिक्स होती हैं। अगर कविता का आप व्याख्या कर रहे हैं तो आप लिखेंगे प्रस्तुत पंक्तियों में कवि हमसे कहना चाहता है कि, तो प्रस्तुत पंक्तियों में लेखक हमसे कहना चाहता है कि, अब यहाँ से जो भी रेखा अंकित की गई है उसको हम लिख देंगे कि भाषा स्वयं संस्कृति का एक अटूट अंग है। ठीक है, क्या बोल रहा है, भाषा स्वयं संस्कृति का एक अटूट अंग है। इतना फिक्स लाइन है, इसको आपको पेपर में लिखना है। अगर आप इसे लिखेंगे तो इससे आपके नंबर मिलने के चांसेस ज़्यादा हो जाएंगे, क्योंकि आपका जो एग्जामिनर है वो यहाँ तक देखेगा या तो यहाँ तक देखेगा, इसके नीचे वो नहीं देखेगा और लास्ट की जो है ये एक लाइन वो देख लेगा। तो आपको क्या करना है, यहाँ तक तो अच्छे से लिखना है। तो आप लिखेंगे सबसे पहले प्रस्तुत पंक्तियों में लेखक हमसे कहना चाहता है कि भाषा स्वयं संस्कृति का एक अटूट अंग है।
अब आप इसको पूरा पढ़ेंगे। अब इसको पढ़ेंगे तो पता चलेगा कि संस्कृत परंपरा से निषिद्ध होने पर भी परिवर्तनशील और गतिशील है। उसकी गति विज्ञान की प्रगति के साथ जोड़ी जाती है। वैज्ञानिक आविष्कारों के प्रभाव के कारण उद्भूत नई संस्कृति हलचलों को शाब्दिक रूप देने के लिए भाषा के परंपरागत शब्द का प्रयोग पर्याप्त नहीं है, इसलिए इसके नए प्रयोगों की नई भाव योजनाओं को व्यक्त करने के लिए नए शब्दों की खोज की महती आवश्यकता है। इतना आपने पढ़ा। अब मान लीजिए इसमें से आप समझ कनेक्ट कर पा रहे हैं कि हाँ इसके बारे में बताया गया है, तो आप ठीक है, आप इसमें से लिख सकते हैं। नहीं तो आप इस लाइन का जो भी अर्थ निकाल पा रहे हैं, जो भी निकाल पा रहे हैं, कोई ये बात नहीं है कि आप जो आपकी अवतार में दिया गया है या मास्टरमाइंड में है, विद्या क्वेश्चन बैंक में है, वही आप लिख कर आइए। आप इससे संबंधित चीज़ें कोई भी लिख सकते हैं, कम से कम दस लाइन आपको लिखनी है। ऐसा लिख देंगे पूरा नंबर मिलेगा। अगर आप नहीं लिखेंगे तो कुछ नहीं मिलेगा। कुछ भी आपको नहीं लिखना है, जो भी लिखना है भाषा और संस्कृत का एक संबंध रहे वही चीज़ लिखना है। जैसे हमने क्या लिखा है ये हम देखेंगे। तो प्रस्तुत पंक्तियों में लेखक हमसे कहना चाहता है कि भाषा स्वयं संस्कृत का एक अटूट अंग है, क्योंकि भाषा के बिना संस्कृति अधूरी है। क्योंकि संस्कृति जो है आ, हमें कोई बताएगा तभी हम जानेंगे, और बताएगा तो किसी न किसी भाषा का उपयोग करेगा। तो भाषा के बिना संस्कृति अधूरी है और संस्कृति के बिना भाषा अधूरी है। संस्कृत में समय अनुसार हो रहे परिवर्तनों को व्यक्त करने के लिए शब्द भी भाषा से ही लिए जाते हैं, जो कि भी यहाँ पर आपने देखा कि शब्द नए शब्द की खोज की महती आवश्यकता है। तो संस्कृत में हो रहे परिवर्तनों को व्यक्त करने के लिए नए शब्द भी भाषा से ही लिए जाते हैं। और अंत में लिख देना है, अतः हम कह सकते हैं कि भाषा संस्कृति का अटूट अंग है। आप अपनी Board Pariksha की कॉपी में अगर आप दस लाइन लिख देंगे, दस लाइन, तो आपको दो नंबर आसानी से मिल जाएगा। और आठ से आपको दस लाइन लिखना है, अगर आप चार पांच लाइन का सोचेंगे तो नहीं हो पाएगा, आपको नंबर नहीं मिलेंगे। तो लगभग आठ से दस लाइन आपको लिखना है, यहाँ पर आपको दो नंबर मिल जाएंगे, ऐसा आपको लिखना है। इन फिक्स लाइनों को याद रखना है कि प्रस्तुत पंक्तियों में लेखक हमसे कहना चाहता है कि जो कि भाषा संस्कृत का अटूट अंग है, उतना लिखना है जो कि आपकी अंडरलाइन की गई है। और अंत में लिख देना है, अतः हम कह सकते हैं कि भाषा संस्कृति का अटूट अंग है, जो कि आपकी अंडरलाइन की गई लाइन्स हैं जिसकी व्याख्या करनी है, आप अंत में लिखिएगा अतः हम कह सकते हैं जो भी आपकी अंडरलाइन की गई लाइनें हों। I think आप कनेक्ट पर कर, कर पा रहे होंगे क्या हम कह रहे हैं, कैसे आपको लिखना है, सारी चीज़ें हमने बता दी। कोई और दिक्कत हो तो आप हमें कमेंट कीजिएगा, एक वीडियो और बना देंगे इस पर। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही था। कैसी लगी वीडियो आप हमें कमेंट करके बताइएगा। हम मिलेंगे ऐसे किसी नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।